भारती नागरी कुलभूशन जादो के केस में पाकिस्तान एक बार फिर से बेनकाब हो चुका है इस बार आईसीजे यानि इंटरनेशनल कोर्ट आफ जस्टिस ने पाग की पोलपटी खोल का रखती है आईसीजी के अध्यक्ष जज अब्दुला कावी यूसुप ने यूएन जनरल असेंबली को बताया कि कुलभूशन मामले में पाकिस्तान वियना कन्वेंशन के अनुछे 36 के तहत अपने दायतों की जिम्मदारी निभाने में नाकाम्याब रहा है पूरे मामले में जो कारवाही होनी चाहिए थी वो बिल्कुल भी नहीं की गई कोट ने ये भी कहा कि वियना कन्वेशन में कहीं इस बात की जिक्र नहीं है कि जासूसी के आरोप का सामना करे शक्स को काउंसलर एकसेस नहीं दिया जाता गोट ने कहा कि इसलिए पाकिस्तान को हर हाल में कुल्भूशन जादो मामले में काउंसलर एकसेस देना चाहिए था ये साफ तोर पर अनुछे थत्यस का उलंगन है गोट तलब है कि कुल्भूशन जादो को अपरेल 2017 में जासुजी और आतंगबाद के आरोप में पाकिस्तानी सैन्य आदालत ने मौत की सजा सुनाई थी अब्दुलकावी एहमद यूसुफ की अध्यक्षता वाली बेंच नहीं इस मामले में सजा पर पुनर विचार करने का फैसला सुनायत